Hi everyone, welcome to Learners Tree. आज हम पढ़ेंगे class seven science chapter two nutrition in animals. तो हमने ये वाला चैप्टर बेटा हमने इसके पार्ट वन में पढ़ा था nutrition इन एनिमल्स कैसे human digestive system. Part one में हमने ये पढ़ा था, आज पार्ट टू पढ़ा रही हूँ मैं। पार्ट टू में हम पढ़ेंगे डाइजेशन इन रूमिनेंट्स। रूमिनेंट्स कैसे uh, किसे बोलते हैं? जो कर्ड चीविंग एनिमल्स होते हैं, ठीक है। जो एनिमल्स ग्रास ईटर होते हैं, आपने देखा होगा कि जो काव, बफेलो ये सब जो होते हैं वो क्या करते हैं कि अपने हमेशा अपने मुंह को चलाते रहते हैं। कैसे? तो वो क्या होता है, ऐसा क्यों होता है? तो बेटा इनके जो स्टमक होते हैं वो इनके स्टमक ना बहुत अमेजिंग होता है, वो फोर पार्ट्स में आ, होता है, ठीक है। तो ये कौन कौन से होते हैं? जैसे रूमेन, पहले हो गया रूमेन, ठीक है, और उसके बाद आ जाता है फिर रेटिकुलम, ये इनके पार्ट्स हैं, रेटिकुलम, ठीक है, रूमेन्स, रेटिकुलम। फिर आ जाता है ओमेसम। आपसे सिर्फ नाम भी पूछा जा सकता है कि आप चैम्बर्स बताइए, कि स्टमक के फोर चैम्बर्स के नाम बताइए। तो रूमेन, रेटिकुलम और फिर उसके बाद ओमेसम और फोर्थ वन is abomasum, ठीक है। तो ये इनके पार्ट होते हैं स्टमक के, ओके। तो सबसे पहले क्या होता है, जो जो भी काव, बफेलो, वो जो भी उन्होंने जो ग्रास लिया वो ग्रास को लेते हैं और अपने माउथ से फिर इसोफेगस से होते हुए वो कहाँ आ जाता है, ये आप देखो, ये डायग्राम्स में आप देख सकते हैं आ, ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये फूड है, यहाँ से ये इसोफेगस से होते हुए ये ग्रीन वाला जो आपको पोर्शन दिख रहा है ये रुमेन, ग्रीन वाले पोर्शन रुमेन में ये यहाँ पे आ गया फूड, ठीक है। अब यहाँ से आने के बाद यहाँ पे यहीं पे रेटिकुलम होता है, फिर वहाँ पे गया और वहाँ पे फूड के छोटे छोटे लम्स बन जाते हैं, छोटे छोटे, ठीक है। और वो वापस फिर इस रास्ते से होते हुए इसोफेगस से होते हुए वापस माउथ में आ गया। अब वो छोटे छोटे लम्स वो अपने माउथ में निकालती है, जो भी जो रुमिनेंट्स होते हैं, और उसको वो च्यू करते रहते हैं। फिर वहाँ से च्यू करने के बाद वापस फिर कहाँ पे आया, थर्ड चैम्बर ओमेसम, ठीक है, थर्ड चैम्बर ओमेसम में आ जाता है। ओमेसम में आ जाता है थर्ड चैम्बर में, ये रहा आपका, ठीक है, ओमेसम, फिर उसके बाद एबोमेसम, ठीक है, फिर एबोमेसम में आ जाता है, ओमेसम के बाद एबोमेसम, और वहाँ पे उनका जो डाइजेशन होता है वो कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे ये जो होता है एबोमेसम, ये ट्रू स्टमक होता है, यहाँ पे डाइजेस्टिव जूस सीक्रेट होता है और डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है। फिर जो फोर्थ चैम्बर से फ़ूड स्मॉल इंटेस्टाइन में गया और फिर वही जैसे हमारे में होता है, फिर वहाँ से वो लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू फिर वापस जो वेस्ट मटेरियल होता है वो थ्रोन आउट हो जाता है और स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन होता है, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनका एब्जॉर्प्शन होता है। तो ये इस तरह से इनमें जो इनके फोर चैम्बर्स होते हैं वो होते हैं। अब इनका क्या होता है, देखो ये क्यों च्यू करते रहते हैं फ़ूड को, जो ग्रास ईटर होते हैं यहाँ पे फ़ूड को च्यू किया और जो वो फ़ूड खाते हैं, जो ग्रास खाते हैं, उनमें आ, क्या होता है, एक सेल्यूलोज होता है। जो ग्रास होता है उसमें सेल्यूलोज होता है, बहुत सारा सेल्यूलोज होता है। तो एक टाइप का कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि हम ह्यूमन बींग्स उस सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। ह्यूमन बींग्स उस सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए हम ग्रास नहीं खाते हैं, ठीक है। तो इन ये जो एनिमल्स होते हैं ये सेल्यूलोज क्यों डाइजेस्ट कर पाते हैं, इनमें क्या होता है ऐसा? तो एनिमल्स जैसे हॉर्स है, रैबिट है, इनमें या जो भी रूमिनेंट्स हैं उनमें एक सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको कहते हैं कैकम। कैकम इसोफेगस और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में होता है और यहाँ पे सेल्यूलोज डाइजेस्ट होता है क्योंकि यहाँ पे सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया होते हैं। सेल्यूल कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया होते हैं, वो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करते हैं और ह्यूमन बीइंग क्यों नहीं कर पाते हैं? देखो बेटा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि ह्यूमन बींग्स में आ, क्यों सेल्यूलोज डाइजेस्ट नहीं होता, हम क्यों सेल्यूलोज नहीं खा पाते हैं? Because human being do not contain cellulose digesting bacteria. Human being में सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया नहीं होते हैं और रूमिनेंट्स में होते हैं, इसीलिए वो उनको डाइजेस्ट कर पाते हैं, ठीक है। तो ये तो था आ, हमारे जो कर्ड चिविंग एनिमल्स है। अच्छा, कुछ अदर एनिमल्स में भी है उनका भी डाइजेशन, जैसे कि अमीबा। अमीबा में डाइजेशन कैसे होता है? तो अमीबा आप एक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म भी बोलते हैं, मतलब सिंगल सेल, एक सेल से बना होता है, वन सेल से। देखो आप लोगों को पता है ना, हम लोग हमारी जो बॉडी है वो सेल से बनी होती है, बहुत सारे सेल से बने होते हैं। जैसे मैंने आ, हमारे पहले वाले सिक्स क्लास में भी हमने पढ़ा है और आ, क्लास चैप्टर वन में भी, क्लास सेवन के चैप्टर वन में भी मैंने बताया था कि ब्रिक्स वाला एग्जाम्पल आपको दिया था कि कैसे जो दीवार बनती है वो एक एक ब्रिक्स एक एक ईंटे से बनती है। तो इस तरह से जो हमारी बॉडी है वो बहुत सारे सेल से मिलके बनी होती है। तो ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं बेटा अर्थ पे कि कोई यूनिसेलुलर होते हैं, कोई सिर्फ एक ही सेल से बना होता है, और मल्टी सेलुलर जैसे हम लोग ह्यूमन बींग हैं, एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, इंसेक्ट, वो मल्टी सेलुलर प्लांट्स हैं, वो बहुत सारे सेल से बने होते हैं। तो यूनिसेलुलर अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
ये भी इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के नाम पूछे जा सकते हैं। तो अमीबा है एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। अब एक सेल होता है, इसमें कैसे डाइजेशन होता है? हमारे तो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, हमारे हर चीज़ के लिए अलग अलग सिस्टम है। रेस्पिरेशन के लिए लंग्स है, डाइजेशन है होता है, एक्सक्रिएशन होता है, किडनी है, सब कुछ अलग से। तो अमीबा का कैसे होता है? एक सारे इनके सारे डाइजेशन है, रेस्पिरेशन, ये सारे इनका सिंगल सेल से ही होता है। तो माइक्रोस्कोपिक का मतलब इनको हम सिर्फ माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। और ये कहाँ? पानी, पॉन्ड वाटर, तालाब वगैरह यहाँ पे पाए जाते हैं। तो एक सिंगल सेल हुआ और इनका जो अमीबा का जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज होता रहता है, ठीक है। तो इनका स्ट्रक्चर कभी ऐसे इसको बोल इस तरह से रहेगा, ठीक है। इस एक मिनट, ये थोड़ा ओके, इस तरह से यहाँ पे एक इसका न्यूक्लियस हो गया, ये साइटोप्लाज्म हो गया, ठीक है। इसको बोलते हैं, ये इसकी फॉल्स फीट है, इसको या तो बोलते हैं फॉल्स फीट या सीडोपोडिया, पी साइलेंट होता है, सीडोपोडिया बोलते हैं, ठीक है, इसको सीडोपोडिया बोलते हैं। तो ये क्या होता है कि यहाँ पे इनका सपोज यहाँ पे ये इनका प्रे है, प्रे मीन्स इसका खाना है, शिकार है। अब ये क्या करते हैं, ये अपने जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इसको ये इसमें कर लेते हैं और यहाँ से ये अंदर ले आते हैं, ये जो फूड है इसका अंदर आ गया। अब यहाँ पे आ, बहुत सारे डाइजेस्टिव, इसमें भी डाइजेस्टिव जूस इसी होते हैं, फूड वैक्यूल होता है। तो फूड देखो आपके बुक में भी डायग्राम बना हुआ है, ये आप अमीबा का ये देखिए, ठीक है, ये अमीबा है, ये इसकी सीडोपोडिया है और ये इसका न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस वाला पार्ट हो गया। फूड पार्टिकल्स ये इन्होंने अपने सीडोपोडिया में ले लिया, इंजेक्ट हो गया, फूड वैक्यूल में फूड आ गया और यहाँ पे फूड डाइजेस्ट होने लग जाता है। और फिर एक्सक्रिएशन भी, एक्सक्रिएशन मतलब, एक्सक्रीशन का मतलब क्या होता है, जो वेस्ट होता है वो आ, हमारी बॉडी से बाहर निकल जाना, तो वो भी सिंगल सेल से ही होता है। तो अमीबा जब फूड का सेंस करता है तो वो क्या करता है, अपने सीडोपोडिया को निकाल लेता है, ठीक है, चेंज कर लेता है और उसके बाद फूड वैक्यूल में उसको ट्रैप कर लेते हैं। फूड वैक्यूल में वो ट्रैप हो गया, डाइजेस्टिव जूस यहाँ पे सीक्रेट होता है फूड वैक्यूल में, वो फूड को सिंपल सब्सटेंस में चेंज कर देते हैं और फूड को डाइजेस्ट करते हैं। अब ये यहाँ से क्या होता है, एब्जॉर्प्शन हो जाता है, फिर उस ग्रोथ और मेंटेनेंस के लिए एब्जॉर्प्शन हो गया, मल्टीप्लिकेशन, वो एक से दो होंगे, दो से चार होंगे, और जो बाकी होता है वो वैक्यूल के थ्रू एक्सपेल्ड आउट का मतलब बाहर निकाल देना। तो जो बेसिक प्रोसेस है डाइजेशन का, उससे एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है।
इनमें digestion of food and energy release होना, ये हो गया। अब इनका जो दूसरे एनर्जी कैसे रिलीज़ होता है फूड से, फूड के बाद, ये हम दूसरे चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी इस चैप्टर के लिए आपका इतना, ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। अब हमने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ा, ये आपके कीवर्ड्स हैं, ये आप पढ़ लेना, ठीक है। तो हमने पार्ट वन के वीडियो में और पार्ट टू के वीडियो में, इन दोनों में हमने क्या पढ़ा, ये फटाफट से समरी देखते हैं, ठीक है। Animal nutrition include nutrients require requirement, mode of intake of food और उसका यूटिलाइजेशन। मतलब nutrition क्या हुआ, फूड का इनटेक करना और उसका यूटिलाइजेशन करना एनर्जी के लिए। जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें क्या होता है, एलिमेंट्री कनाल, ठीक है, और ग्लैंड्स होते हैं। एलिमेंट्री कनाल के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, आपके बकल कैविटी है, इसोफेगस है, स्टमक है, small intestine, large intestine, rectum और एनस, और इसमें ग्लैंड्स जुड़ जाते हैं, ठीक है, जैसे salivary gland, liver and pancreas. तो ये तो हो गए हमारे डाइजेशन के, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था कि कैसे हमारा डाइजेशन होता है, पार्ट वन में अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। Mode of feeding in different in very different organism, ये वेरी करता है, अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग तरीके का होता है, ये भी हमने डिस्कस कर लिया है। nutrition एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसमें कि कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं nutrition में, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. ये भी हमने डिस्कस किया हुआ था पार्ट वन में। ये पांचों हमने स्टेप्स डिस्कस किए हुए हैं, ठीक है। और हमने क्या-क्या पढ़ा था, digestion of carbohydrate like starch begin in the buccal cavity और डाइजेशन ऑफ प्रोटीन ये स्टमक में होता है। जो स्टार्च होता है वो बकल कैविटी में आ, इसका डाइजेशन हो जाता है, ये सिंपल सब्सटेंस में चेंज हो जाता है, शुगर ग्लूकोज। और जो प्रोटीन होता है वो स्टमक में, बाइल जूस सीक्रेट होता है लीवर से, पैनक्रियाटिक जूस सीक्रेट होता है पैनक्रियाज से, एंड डाइजेस्टिव ये डाइजेस्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में और यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन हो जाता है पूरे ब्लड वेसल्स के थ्रू, पूरे बॉडी में जाता है, इसको हम कहते हैं असाइमिलेशन। एब्जॉर्ब सब्सटेंस ये ट्रांसपोर्ट होता है, जो अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं वो हमारी बॉडी से थ्रोन आउट हो जाते हैं, हमारी बॉडी से बाहर चले जाते हैं। जो और कर्ड चीविंग एनिमल्स होते हैं, जो ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं जैसे काउ, बफेलो, डियर, इनको हम रूमिनेंट्स कहते हैं। ये अपने फूड को क्विकली डाइजेस्ट करते हैं, स्वेलो करते हैं और वहाँ से फिर रुमेन में गया, रुमेन रेटिकुलम, फिर वापस माउथ में आ जाता है और माउथ में आने के बाद ओमेसम और फिर एबोमेसम, और इस तरह से इनका डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। और अमीबा, अमीबा अपने फूड को कैसे कैसे इंजेक्शन करता है? तो वो फॉल्स फीट के थ्रू सीडोपोडिया यहाँ पे सिंगल सेल में ही फूड वैक्यूल में उसका फूड डाइजेस्ट हो जाता है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट सेक्शन पे लिख के बताइए। जो भी आपकी प्रॉब्लम हो वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के आप बता सकते हो। अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.